बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और फिटफाट होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए सर्दियों की बहुत ही स्पेशल डिश फ़िश फ्राई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और घर में पड़े मसालों से आप इस फ़िश को आसानी के साथ बना सकते हैं। बाज़ार से कई गुना बेहतर ये फ़िश की रेसिपी है। रेसिपी को आपने फुल देखना है और वीडियो को स्किप तो बिल्कुल भी नहीं करना। और चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए लिया है मैंने एक किलो फ़िश और इसको Marinate करते हैं। वन टेबल स्पून ऐड करूँगी इसमें मैं गरम मसाला पाउडर फ्रेश कुटा हुआ और वन टेबल स्पून खुश्क धनिया powder, one tablespoon red chilli flakes और नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून के करीब नमक। नमक फ़िश को पहले भी लगा होता है इसलिए मैं थोड़ा कम यूज़ करूँगी, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। और इसमें अब मैं ऐड करूँगी वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर। अब मैं इसमें ऐड करूँगी one tablespoon soya sauce, one tablespoon इसमें ऐड करूँगी मैं चिली सॉस। सॉसेज आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हों। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी इमली का पल्प, ये लाजमी ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है ये फ़िश में। और अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ़िश को मैंने एक दिन पहले लाकर अच्छे से धोकर इसको लहसुन लगाकर रख दिया था। और जब भी आप फ़िश को फ्राई करें तो लाजमी एक दिन पहले ला कर रखा करें ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए और अगले दिन इसको फ्राई किया करें।
तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कसूरी मेथी। ये टेस्ट में बहुत अच्छी होती है और खुशबू भी इससे बहुत अच्छी आती है, ये लाजमी आप ऐड कीजिएगा। और इसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें वन टीस्पून के करीब अजवाइन। अजवाइन भी बहुत अच्छा टेस्ट देती है फ़िश को फ्राई करते वक्त लाजमी ऐड कीजिएगा मैरिनेशन के दौरान। और अब मैं इसमें ऐड करती हूँ एक चुटकी काली मिर्च का। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप ना ऐड कीजिए। बस यही मसाले हम जो घर में आपके अवेलेबल होते हैं यही यूज़ करेंगे, बाज़ार से कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। अब इसको मैरिनेशन के लिए रख देते हैं और इसकी कोटिंग के लिए हम सामान तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैं लेती हूँ बेसन, तकरीबन चार टेबल स्पून बेसन के लूँगी मैं, अच्छे से छान कर यूज़ किया करें। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर के। कॉर्नफ्लोर से बहुत अच्छी बाइंडिंग हो जाती है। मैदा आपने नहीं यूज़ करना, आपने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर यूज़ करना है। इसमें ऐड करेंगे chilli flakes, half teaspoon chilli flakes के यूज़ करूँगी। और वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। बस यही हम इसकी कोटिंग के लिए चीज़ें ऐड करेंगे। इसमें ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा पानी और इसका स्मूथ पेस्ट सा बना लूँ ताकि फ़िश पर इसकी अच्छे से हम कोटिंग कर सकें और फ्राई करते वक्त वो बिल्कुल भी ना टूटे और ना ही लैदा हो। फ़िश को Marinate किए हुए तकरीबन दो घंटे हो गए हैं और अब जो मैंने पेस्ट बना के रखा था उसके ऊपर मैं डाल दूँगी और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे ताकि फ़िश के ऊपर अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाए। क्योंकि हमने इसके अंदर कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है तो इसकी कोटिंग बहुत अच्छी होगी। और देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा येलो फूड कलर ऐड कर लिया है खूबसूरती के लिए।
ऑयल को अच्छे से मैंने गर्म कर लिया, इसके अंदर मैं डालती हूँ फ़िश के पीसेस। जब भी आप फ़िश को फ्राई करें तो आपने इसको डीप फ्राई करना है और काफ़ी ज़्यादा ऑयल फ्राई करना है ताकि अच्छे से फ़िश फ्राई हो। और इसके बाद हमने फ्लेम को कर लेना है स्लो। अगर आप क्रिस्पी फ़िश खाना पसंद करते हैं तो आप पाँच मिनट फ्राई करें, इसके बाद आप फ़िश को निकाल लें और दस मिनट के बाद फ़िश ठंडी होने के बाद दोबारा इसको इसी ऑयल में फ्राई करें तो बहुत ही क्रिस्पी और डिफरेंट किस्म की फ़िश की जो फ्लेवर होगा बहुत ही अमेजिंग होगा। अच्छे से हमने इनको फ्राई करना है, तकरीबन दस से बारह मिनट लगेंगे। हमने इसको दोनों साइडों से फ्राई करना है और ये फ़िश इतनी मज़े की होगी कि बाहर से ही इसकी लुक बहुत क्रिस्पी होगी, लेकिन अंदर से बहुत ही जूसी होगी और बहुत ही फ्लेवरफुल होगी। दस से बारह मिनट हमने इनको फ्राई किया और आप देख सकते हैं कि इसकी लुक कितनी अमेजिंग आ रही है। आप चेक कर सकते हैं कि बाहर से कितनी क्रिस्पी है और बाकी जो पीस बचे हैं वो भी मैं फ्राई कर लूँगी उसी ऑयल में। हाई फ्लेम पर हमने इनको फ्राई करना है और जब हम फ़िश को ऑयल में ऐड कर लें तब हमने इसकी जो फ्लेम है वो लो कर देनी है ताकि ये बाहर से जले ना और अंदर से बहुत जूसी बने। बहुत ही इजी टेक्निक के साथ फ़िश फ्राई की रेसिपी मैंने आपके साथ आज शेयर की है। रेसिपी पसंद है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और यहाँ पर आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, बल्कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। बहुत ही आसानी के साथ फ़िश फ्राई आप घर पर कर सकते हैं। बाज़ार से कई गुना बेहतर ये फ़िश की रेसिपी है और हमने इसमें किसी किस्म का कोई भी बाज़ार का मसाला ऐड नहीं किया। घर के मसालों के साथ हेल्दी तरीके से हमने आपके साथ फ़िश की रेसिपी शेयर की है। लाजमी ट्राई कीजिएगा, मुझे इसका फीडबैक लाजमी दीजिएगा कि ये फ़िश फ्राई की रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो फ़िश की रेसिपी बिल्कुल रेडी है माशाल्लाह से। आप देख सकती हैं कि इसकी लुक कितनी अमेजिंग और बेहतरीन आ रही है और बाहर से ये कितनी क्रिस्पी है। सर्दियाँ हैं, फ़िश तकरीबन सभी को बहुत पसंद होती है, तो लाजमी फ़िश की रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा। मिलती हूँ आपके साथ एक और वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।